मसकार गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब आसा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे हैं तो आज दिनांक 28 जन्वरी है और आज किस वीडियो में बात करेंगे आज के अलू के भाव के बारे में तो आप लोगों को मेरे पीछे बैकड्राउंड में दिखाई दे रहा है कि यहां हम इस खेत के किसान भाई से बहुत सवाल करेंगे जो रोज नहीं किये थे तो सबसे पहले हम आप लोगों को अन्य जगे की जो अपडेट है चिवरामो फरकाबाद और कानपूर इलहाबाद और वेश्ट वंगाल के अलू के भाव के बारे में आपको हम जानकारी दे देते हैं और आप लोग वीडियो को पूरा जुरूर देखना और अगर आप लोग पहली बार हमारी चनल पर विजिट कर रहे हैं तो देर किस बात की आप लोग हमारी चनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा मैं आपको इसी तरह के अलू का जो भाव है डेली अपडेट देता रहता हूं तो कर लिजेगा सब्सक्राइब और चलते हैं करते हैं अलू के भाव की बात तो अगर हम बात करें फरकाबाद मंडी की की फरकाबाद मंडी में आमधनी क्या रही है तो आपको सबसे पहले बता दें कि आज कल जो दिन चल लए हैं आलू के वह लगवग ऐसे हैं कि आल सब्सक्राइबाद मंदी में जो आमदनी है वहां के जो आलू का भाव है वह कल से 100 रुपए प्रत कोईंटल के हिसाब से डाउन है और आज वहां पे जो कंबे हैं वह साड़े 400 रुपए प्रत कोईंटल के हिसाब से अलू से बहां का भाव है वह 400 से ले कर 450 से लेकर 600 रुपए प्रति कोईंटल के हिसाब से आलू बहां पे भिक रहे हैं फारकबाद की मंडी में पहले भी कुछ दुनों पहले मंडियां खुलनी थी हमारी तो जैसे कि आपको बता दें हम देसंबर में बहां पे कट्टो के हिसाब से आलू की विक्री होने लगी थी अ और मन चालिस केजी का होता है जैसा कि आप सब बिल्कुल अच्छी तरह से जानते हो तो बहां के जो आलू का भाव है सपेद आलू बहां पे दो सो पचीस रुपए से लेकर और दो सो पचातर प्रति मन के हिसाब से बिक्य हुए हैं बहां पे जो आमदनी है वो सत्तर मोटर अगर बात आती है इलहाबाद मुंडेरा मंडी की तो इलहाबाद मुंडेरा मंडी में जो अलू का भाव है वो छेसों पचास रुपए से लेकि आठ सो पर प्रति कोईंटल के हिसाब से बहां पे बिची ही रहे हैं और अगर हम बात करें बेश्ट बंगाल की तो बेश्ट अगर बात करते हैं तो अगर हम बात करें बिहार की बिहार गुलाब बाग में जो अलू का भाव है वो तो बिहार गुलाब बाग में जो सपेद आलू है वो 575 रुपए से लेकि 625 रुपए प्रति कोईंटल के हिसाब से बिक रहे हैं वहां पे भी आलू की डिमांड नहीं बताए जारी मलब आलू की डिमांड कहीं है ही नहीं तो अब अगर बात करें लाल आलू की तो लाल आल की इस्तती आलू मतलब कितने निकल ले हैं आलू का जो साइज है वो कितना है एक बीगे में जो पाइदाबार होती हो कितने में लागत में पूरी सिस्टम किसानवायों से बात करके पूंच लेते हैं तो चलिएगा मेरे साथ रहेगा कांटीनियू कि यह साथ में दादा जी लगता है वर आपका कांट्पी खोदाई हो रहे हैं कांसी वार्याटी है अलू की फॉल्ट में इसका क्या मतलब कौन सालू है चिप्स होना अच्छा सारी भैणियां श्यूंच है ना इसा क्यों आपने मिक्स भैणियां कि इसमें पोहीं थी अच्छा मलब सही जो हालू का वुचत दो किया लगता है कि पिछली स्साल के पेच्छा से आप के क्षेतर में इस साल अलू की भुआई कम होई ये जादा दो नई कलने क्व लग तो मनलब पिछली साल आपके एक बीगे में कितने कटी निकल लहें were पर साल तो कुछ नहीं नहीं कर रहा हूं तो क्या लगता एक वीगे में कितने कट्टे का निकला है मैं पचास माने तो चलेगा तो अब आपके उच्छत में जो पलड लिए यालु रखे जाते हैं तो अभी आलु कच्छा है आप एकवार दिखाएंगे यालु पाइज कैसा निकला है आपको दिखा देते हैं को एक तर चल के यह आप तो कहरें मतलब पैदाबार बहुत अच्छी है और यह मतलब इतना छोटा चोड़ी कितने दिन का अब का कितने दिन का कि अब तीन मेना चार पूरा हो जाता है तो तो यह का साय तो कम से कम तो इतना हो जाता चोटे इसकी मतलब कुछ कमी रहे ती आपने मतलब कुछ उबर ताएं बेल भी हाँ भी सही अगर भी खड़ा रहता तो और साइज बढ़ सकता था इसका क्या नहीं अगर भी यहां बढ़ सकता था ना फिर आपने इसको खाली क्यों कर जल्दी खेत को पहां लेने ह ले मंडी ले जाओगे कोल्ड के लिए मंडी में अटी में भाव क्या आपको पता चला आपको प्रफेश पर नहीं है सपेद और लाल में तो एक वार आपको इदर आलू की खोदाई हो रही वहां पी जो आलू का साइज है बोवी माप लोगों को दिखा देंगे कि आपको आलू का बभिश्स इसवार कैसा रहने वाला है बढ़िया नाई है तो फिकने की संबाबना है या क्या एस्तती है थोड़ा इसको विश्तार में मताने की कोसिस करने है तो नहीं पिक रहे कुछ लोग का कहना है कि इस वार तो मतलब आलू बहुत जादा मतलब यह बात तो हम आपकी इस वासे आम किस सहमत है पर मैं इस बात से नहीं किया पाइदा वार अच्छी है मुझे ऐसा नहीं लगता है कई खेतों में जाके देखा है किसी कि इतने भी आलू है आपको बता दें इतने पुराज पुस्कर जो होते हैं यह सब अच्छे निकल ले पर जितने ब्रांडड अलू है निवाइलेंड कंच अच्छन बगारा यह जितनी इतनी यह तो जो ब्रांडड बाद में पूर्ति कर पाते ना तो यह तो कम है तो ऐसे क्या लगता आपको बश्कराब होगा या बढ़ी आना अच्छा यह आपका का लास्ट है अच्छा लोग देख पा रहें यह कोदा ही हो रही है यह जो लोग पुरा जो लगाते हैं आप इसका जो दाम है आपको आप बैकने के लिए यह जाता या आप यह लगता ही है साथ में चला जाता है इसके इसकी बोर की कीमत कितनी होगी लगबग 25 रुप है कम से कम नया कट्टा यह तो सेकेंड देख रहा है जासे कि नया जो आता है उसका नव को लगाता सब सेकेंड लगाते हैं अच्छा ठीक है दन्नबाद कि यह आलू निकलने हैं है जोटे जोटे हैं है अरी इसका चाटा भी ना करना पड़ेगा है अलग-अलग कट्टे है सपेद के लग-लाल के लग अच्छा इतना सपेद है भो बड़ा-बड़ा दिख रहा है ना वही अलो तो अच्छी बादे या बुड़ी वादे जा बताव तुम पहले अच्छी बादे जा बता आओ तुम पहले को ठावस होगे है